स्वागत है आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। कल एंड परसों के वीडियो में मैंने बताया था कि मार्केट में जो गिरावट है, अगर वो गिरावट कंटिन्यू रहेगी तो इस लेवल के नीचे आपको शॉर्ट मारना है, नहीं तो शॉर्ट करने से बचना है, राइट। अब एक बॉटम आउट के आसपास है और डाउन साइड के लेवल बहुत कम है, वहाँ से एक बाउंस पक्का बनेगा एंड कुछ डेट दिए थे। साथ ही साथ कल एसबीआई के नतीजे आए, यूएस इलेक्शन में ट्रंप जीत गए एंड कुछ पास में मैंने स्टॉक्स दिए थे, जैसे एचसीएल टेक का मैं आपको देता हूं। आज से पांच से छह महीने पहले ये स्टॉक मैंने आप लोगों को सजेस्ट किया था और ये कर क्या रहा है, कहां से दिया था और इसके क्या रिटर्न है। और आज की इस वीडियो में हम बहुत सारे स्टॉक्स की चर्चा करेंगे जहां पे आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो ये रहा आपका ये ग्रीन लाइन, ये आपका सपोर्ट लेवल रहा है। वीडियो कहाँ पे आपको मैं बता सकता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं आपको ऐसे ही हवा में दे रहा हूँ। ये रहा एचसीएल टेक का, एसबीआई कार्ड के नतीजे दिए थे, एचसीएल टेक का दिया था एंड सभी के दिए थे। टाटा के बारे में बात, बात करी थी, कैश के स्टॉक, आईटी में कल्लू कोल्टन दिया था, राइट। तो ये ऊपर जाके आया भी है और यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये स्टॉक्स आज अभी भी 1800 के ऊपर है। यानी सीधी सी बात है, अगर आपने इन्वेस्टमेंट जो किया उसके नीचे आपका मार्केट इतना गिर गया लेकिन फिर भी नहीं आया, तो अभी आपको यहाँ इसमें प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए। जी हाँ, एचसीएल टेक में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कहाँ पे आपको इन्वेस्टमेंट करना है और कहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए। तो मैं सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्टमेंट की बात करूंगा। एचसीएल टेक हो गया, ऐसे और भी है, जैसे आईसीआईसीआई बैंक में आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए, लेकिन वहीं एक बैंक है एचडीएफसी, एसबीआई, जिसमें आपको आपका स्टैक बढ़ा देना चाहिए। दूसरी चीज, मैं कोई फैन सेबी का दूसरी चीज मैं कोई सेबी का रजिस्टर्ड एनालिसिस नहीं हूं, नहीं एडवाइजर हूं। तो जो भी आप काम करें, जो भी आप इन्वेस्टमेंट करें, अपने रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो को देख के एंड अपने Financial Advisor से पूछ के करें। ये मेरी तरफ से एक सलाह आप लोगों के लिए रहेगी। तो अभी यहाँ पे मुझे इसमें बहुत ज्यादा वो नहीं लग रहा है कि ये यहाँ से ऊपर जाना चाहिए, कारण भी आपको बता देता हूँ, बहुत ज्यादा ऐसा भी नहीं है, लेकिन यहाँ पे अभी इसमें जो चाल है वो उतनी अच्छी नहीं बनने वाली है, बहुत अच्छा रिटर्न आपको नहीं मिलेगा। इसके कंपैरिजन अगर हम दूसरी बैंकों की बात करें तो वो हम आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। अब चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले कल्लू केल्टन, ये इसके बारे में हमने तो ऊपर के जो सारे स्टॉक है मैं पहले सजेस्ट कर चुका हूँ, पहले वीडियो बना चुका हूँ उनके ऊपर। आज हम बात करेंगे रिलायंस से। जी हाँ, रिलायंस में आपके लिए एक बेहतरीन इन्वेस्टमेंट का मौका प्रेजेंट टाइम पे मुझे देखने को मिलता है। कहाँ क्या लेवल है, कैसा होगा, वो सारी बात हम आज के इस वीडियो में करेंगे। दूसरी चीज, अगर आप मेरे से सीखना चाहते हैं, चाहते हैं इन्वेस्टमेंट के ऐसे अच्छे अच्छे स्टॉक्स आपको हर वीक हर डे मिलते रहे, जिनमें आप स्विंग ट्रेडिंग करके इंडेक्स ट्रेडिंग करके एक अच्छा पैसा कमा सकें तो आपको डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप मोबाइल मिल जाएगा, वहाँ से आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। फीस कोई बहुत ज़्यादा नहीं है, नॉमिनल फीस इंटरनेट का चार्जेस है, मैं कोई कोर्स सेलर नहीं हूँ, तो ये आपको वहाँ पे मिल जाएगा। यह हम और भी डिस्कस कर सकते हैं, आप डिटेल में वहाँ से डिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं। तो वो मेरा जो ग्रुप है, आज से मैं उसे डायमंड ग्रुप का नाम दूंगा, एक नया ग्रुप व्हाट्सएप पे खोलूंगा, तो वहां पे आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और मेरे साथ या फिर टेलीग्राम पे, राइट। तो वो जो जानकारी वहां से आप मुझे हाई कीजिएगा तो आपको जानकारी मिल जाएगी। तो चलिए अब रिलायंस की बात कर लेते हैं। रिलायंस का मंथली और लुक है। मंथली अगर मैं मंथली में बात करूं तो रिलायंस अपना जो लास्ट सपोर्ट था, जी हाँ, लास्ट हाई था, उस हाई के पास काम कर रहा है। तो अब आपके पास नीचे की तरफ अगर इसमें देखो तो एक सपोर्ट 1211 का है, बारह सौ तिरासी पे ऑलरेडी चल रहा है, यानी 180 पॉइंट का आप ऐसे लेकर रिलायंस जैसी कंपनी आपको धोखा नहीं देगी। तो 180 पॉइंट का आप ऐसे ले लें और ज्यादा से ज्यादा तो यहाँ पे आप अपना इन्वेस्टमेंट 50% कर सकते हैं, और, और अगर आपको लगता है तो यहाँ पे आप 100% वन जीरो मैक्सिमम, इससे ज्यादा नीचे नहीं जाएगा, ये गारंटीड है। गारंटी तो मार्केट में किसी चीज की नहीं होती, लेकिन एक वर्ड है, राइट। तो अब इसे छोटे टाइम फ्रेम पे एनालिसिस करते हैं। वीकली अगर टाइम फ्रेम पे देखें तो वीकली में ये 40 के नीचे जा चुका है, राइट। और यहाँ पे जो लेवल मैंने आपको दिया है ग्यारह सौ पिचासी, बारह सौ, वहां पे इसकी 200 डीएम है। पास्ट अगर आप एनालिसिस करेंगे, पास्ट में अगर आप देखेंगे तो ये एक चैनल इसका काम कर रहा है, राइट। राइजिंग बेस पैटर्न बोलते हैं इसको, राइट। तो ये एक पैटर्न में मार्केट काम कर रहा है यानी रिलायंस। तो यहाँ पे अभी इसका सपोर्ट देखने को मुझे मिलता है, तो यहाँ से ये बाउंस लेगा तो 1500-1600 के आप बेसिकली नॉमिनल टारगेट हो सकते हैं, एंड देन उसके ऊपर भी ये जा सकता है आने वाले दिनों में। डेली टाइम फ्रेम पे अगर मैं देखूं तो चार्ट लोगों को लग रहा होगा बुरा होगा, लेकिन जब हम छोटे टाइम फ्रेम पे जाके देखते हैं तो हमें यहाँ पे और चीज समझ में आती है कि ये इसका लास्ट का सपोर्ट था और ये उसी के आसपास टिक रहा है, राइट। वीकली और मंथली में हमने देखा कि राइजिंग बेस में काम कर रहा है, यहाँ बार बार ये टाइम लेता है, तो यहाँ पे आपको जो चीजें हैं वो देखने को मिलेगी। तो अब आपको मैंने RSI की वीडियो बताया, RSI में मैंने शेयर किया कि किस तरीके से आप अगर इसमें ट्रेड लेते हैं तो किस तरीके से आप अपना पैटर्न बना सकते हैं। RSI में कहाँ आने के बाद वो आप RSI का वीडियो जाकर देख लीजिएगा। तो रिलायंस हमारा फर्स्ट कैंडिडेट है जहां पे आपको अपना जो भी है अमाउंट या जो भी आप डाइवर्सिफाई करते हैं स्टॉक्स को, इन्वेस्टमेंट को, उसमें से कुछ अमाउंट इसमें आप डाल सकते हैं, जिसका जैसे अगर आप 1 लाख रुपए का रिलायंस के शेयर लेना चाहते हैं तो पचास हजार, चालीस हजार, साठ हजार के शेयर अभी ले सकते हैं। अगर और डीप करेक्शन आता है और कुछ बड़ा कुछ होता है, बड़ा न्यूज में होता है, जो कि लग नहीं रहा है क्योंकि अभी पुतिन और ट्रंप के बाद एक अच्छी बैठक होने के बाद रशिया वार खत्म हो जाएगा, ऑयल की प्राइसेस में भी बहुत सारी चीजें इंपैक्ट होने वाली है आने वाले दिनों में। तो मुझे लगता है इसका इंपैक्ट इंडियन मार्केट पे पॉजिटिव ही पड़ने वाला है। तो यहाँ से आपको एक अच्छी चाल देखने को मिलेगी। दूसरा, ट्रंप के बनने से जो कुछ दिनों से हम यहाँ से एफआईआई का डाटा जो चाइना की तरफ जाता हुआ देख रहे थे फंड, वो अभी वापस रिटर्न टू इंडिया आने वाला है। दूसरा स्टॉक AWL में मैं ये बहुत सस्ता मिल रहा है, इसका चार्ट स्टडी नहीं करूंगा, 400 300 ये स्टॉक बहुत ऊपर बहुत ऊपर गया था, ऊपर की तरफ इसकी एक रेंज है, वहां से ये गिरा है, तो नीचे support है, सस्ते रेटों पर मिल रहा है, आप इसमें पोजीशन ले सकते हैं। जो सबसे बेहतरीन स्टॉक जो कि बैंक निफ्टी को support करेगा वो है आज के टाइम पे HDFC bank. मैं फिर वही बोलूंगा, मैंने आपको HDFC दो दो तीन तीन बार दिया है, अभी फिर वापस दे रहा हूं। अब यहाँ पे आपके साथ क्या चीजें देखिए, RSI में 60 के अबव ये जाने वाला है डेली टाइम फ्रेम पे। डेली टाइम फ्रेम पे अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो ये एक 1780 का इसका रेजिस्टेंस है, सत्रह सौ चौवन। मार्केट इतना ज्यादा गिरा, लेकिन ये स्टॉक्स अभी कुछ दिनों से रिवर्स ले रहा है और होल्ड कर रहा है खुद को, बहुत ज्यादा नहीं गिर रहा है। उसके पहले ये जितना गिरना था वो गिर चुका था। तो यहाँ डबल टॉप बना के वापस ये ट्रिपल टॉप की जा रहा है, और अगर ये यहाँ से ब्रेकआउट देता है 1780 के ऊपर, जो कि मुझे लग रहा है, छोटे टाइम फ्रेम पे जाके बात करते हैं क्या हो सकता है, तो वहां पे आपको समझ में आएगा। अगर आप एक या दो दिन आठ दिन में भी देख रहे हैं, एक या दो महीने का इन्वेस्टमेंट देख रहे हैं, तो यहाँ पे आपको बाइंग के लिए सोचना चाहिए 1760 के ऊपर। जैसे 1760 के ऊपर ये स्टॉक निकलता है आपके, I am sorry मुझे एलर्जी है तो ये इश्यूज आते रहते हैं। तो यहाँ पे इस स्टॉक में अगर मैं बात करूं, राइट, तो यहाँ पे मैं इसे राइट, तो यहाँ पे 1760 के ऊपर ये स्टॉक्स कुछ ऊपर जा सकता है और यहाँ से एक अच्छी चाल इसमें देखने को मिलेगी आने वाले दिनों में अगर हम बात करें तो HDFC bank की। अब हम थोड़ा और बड़ा टाइम फ्रेम लेते हैं, यहाँ पे इसको वीकली में देखते हैं। वीकली में अगर मैं बात करूँ तो देखिए ये वीकली में भी कई दिनों से जो इसका लास्ट हाई था उसके ऊपर निकल के ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है एक अच्छी जगह पर, राइट, 1764 के ऊपर। तो सीधी सी बात है कि ब्रेकआउट है, होल्ड कर रहा है और यहाँ से आपको एक ऊपर की तरफ चाल देखने को मिल सकती है।
अब हम बात करें वीकली की, तो वीकली पे आप देख पा रहे होंगे RSI में ऑलरेडी ब्रेकआउट हो चुका है, राइट। 60 के अबव है, मार्केट अपने ब्रेकआउट के ऊपर होल्ड कर रहा है एंड ये वीकली है, यानी 3 से 4 वीक से, यानी स्ट्रॉन्ग पोजीशन है अभी वर्तमान में एचडीएफसी। तो अगर आप देख रहे होंगे कि बैंक निफ्टी जो गिर नहीं रहा है उसका एक मेन कारण यहाँ भी। तीसरी चीज यहाँ पे अगर एक मैं बेस्ट कैंडिडेट देखूं तो ये मंथली में भी ब्रेकआउट करने वाला है, तो ये आपके लिए सोने पे सुहागा होने वाला है। आने वाले दिनों में एचडीएफसी बैंक कुछ बड़ा करने वाला है। जी हाँ, एचडीएफसी बैंक अगर मैं बात करूं तो 2020 के बाद इसने जो रिटर्न दिया था 1300 से 1700, इतना कम रिटर्न की एक्सपेक्ट इससे नहीं की जा सकती। माना कि इसमें स्प्लिट हुआ होगा और कुछ हुआ होगा, लेकिन फिर भी अगर हम चार्ट पे देखें तो 1300 से 1700, जहां सारे बैंक छोटे छोटे बैंक डबल हो गए, सब कुछ हो गए, वहां ये स्टॉक सिर्फ इतना सा रिटर्न, इतना कम रिटर्न, इम्पॉसिबल। तो आने वाले दिनों में अभी यूएस इलेक्शन की वजह से आईटी सेक्टर में बूम आ सकता है, तो एचडीएफसी बैंक लीड करेगा बैंक निफ्टी में। जी हाँ, अब हम बात करते हैं एक छोटा सा स्टॉक रेणुका शुगर की। रेणुका शुगर की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप देखेंगे मंथली पे ये 200 EMA के पास है एंड यहाँ पे सिर्फ आपका एसएल इतना सा होना चाहिए, जहां से इसने ब्रेकआउट दिया था ना, तो आप 10-20 रुपए का इसमें आधा नहीं 30 रुपए के नीचे एसएल रख सकते हैं। 42 पे चल रहा है। मार्केट में ब्रेकआउट आता तो ये स्टॉक भी आने वाले दिनों में ऊपर की तरफ एक अच्छी चाल ले सकता है और एक अच्छा रिटर्न दे सकता है। चूंकि छोटा स्टॉक है इसलिए ज्यादा बहुत ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा, लेकिन इसमें मैंने आपको बता दिया। आईआरसीटीसी, आईआरसीटीसी 2021 की मैं बात करूं तो 2021 में ये 600 रुपए का स्टॉक 6000 रुपए तक गया था। मेरे कई सारे क्लाइंट इन्वेस्टमेंट और उन सबके पास था, मैंने उनको भर भर के प्रॉफिट करवाया। जो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ना, ये इससे यहाँ तक गया था, 6000 का वो था जो उस समय जिन्होंने किया होगा, जो मेरे साथ जुड़े हैं उन्हें अच्छे से पता है, राइट। तो अब यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो अब इस स्टॉक में आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, तो यहाँ पे आपका रिस्क बहुत कम हो चुका है। मंथली पे अगर मैं बात करूं तो ये 20 EMA के पास काम कर रहा है। जी हाँ, 20 EMA, राइट। एंड यहाँ पे एक ही पैटर्न जो है, सारी चीज यहाँ सपोर्ट पे है, इतना ज्यादा कुछ बुरा नहीं होने वाला है। छोटे टाइम फ्रेम पे जाके अगर हम बात करें तो ये स्टॉक आने वाले दिनों में एकमात्र अच्छी कंपनी है जो कि पीएसयू बोल सकते हैं, आईआरसीटीसी पूरे के पूरे रेलवे को लीड करती है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो वीकली में 200 डीएमए, तो अगर आप बड़ा सा बड़ा एसएल भी लेते हैं यहाँ पे तो आपको 600 के आसपास एसएल रखना चाहिए। एंड आने वाले दिनों में ये स्टॉक गजब का परफॉर्मेंस देने वाला है, ऐसा मुझे लगता है। अब हम बात करते हैं आईआरसीटीसी के बाद डेली टाइम फ्रेम पे आईआरसीटीसी। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि RSI इसका 40 के नीचे नहीं है, बार बार ये एक जो नीचे का ट्रेंड था उस ट्रेंड को इसने डाउन ट्रेंड के ऊपर। अब ये पॉजिटिव ट्रेंड में जाने की कोशिश कर रहा है। यहाँ पे एक चैनल बना लेता हूं मैं ताकि आपको समझ में आ जाए, राइट। तो इसे रिग्रेशन ट्रेंड बोलते हैं। यहाँ से अगर हम बात करेंगे तो ये फॉलिंग वेज पैटर्न है, लेकिन जब ये फॉलिंग वेज पैटर्न का ब्रेकआउट होता है तो ये ऊपर की तरफ पहला टारगेट इसका 900 एंड देन आफ्टर 950 के ऊपर ये एक अच्छा कर सकता है, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो यहाँ पे इस स्टॉक में कम रिस्क एंड प्रॉफिट ज्यादा है। दूसरा LIC life corporation of India, जहां से ये लिस्टेड हुआ था, अगर हम बात करें डेली टाइम फ्रेम पे तो उस हिसाब से इस स्टॉक ने भी बहुत ज्यादा आपको रिटर्न नहीं दिया है। एंड यहाँ पे अगर मैं बात करूं इसकी तो अभी ये स्टॉक इतना छोटा सा ऐसे लेके यहाँ पे भी इसमें एक ट्राजेक्टरी बन रही है। तो पहला टारगेट अगर आप बिल्कुल छोटे स्विंग ट्रेड करना चाहते हैं तो 980 के आसपास इसका निकल के आएगा। 880 के नीचे आप एसएल रख सकते हैं। ऊपर के टारगेट की अगर मैं बड़े टाइम फ्रेम पे, मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस पे अगर हम जाए तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो वीकली 40 पे सपोर्ट ले रहा है एंड कई दिनों से ये एक ऊपर की तरफ एक रेंज में है। ऊपर की तरफ अगर मैं बात करूं तो ऊपर ये एक और नीचे एक सपोर्ट है। यहाँ पे अगर और बड़ी बात की जाए तो यहाँ पे आपको एक चीज और देखने को मिलेगी, वो है इसका पैटर्न। पैटर्न क्या है इसका पैटर्न अगर हम यहाँ पे देखें तो फ्लैग एंड पोल पैटर्न है और डाउन साइड पे आ चुका। अब यहाँ से अगर ये जाएगा भी तो ये पहला टारगेट होना चाहिए एंड आई थिंक अब ये यहाँ से बुलिश होगा एंड ऊपर की तरफ की यात्रा चालू करेगा। तो आने वाले जो साल है 2025 में एक बेहतरीन अगर रिटर्न की अगर हम बात करें तो यहाँ पे एलआईसी एक अच्छा कैंडिडेट हो सकता है। मंथली टाइम फ्रेम पे और एक बार हम देख लेते हैं मंथली टाइम फ्रेम पे क्या है, तो मंथली पे नीचे सात सौ पिचासी के आसपास, 700 के आसपास इसका ट्वेंटी एम है, जहां से ये इशू ओपन हुआ था, आईपीओ ओपन हुआ था, उसके आसपास वर्क कर रहा है, नीचे गया है वहां से एक अच्छी पॉजिटिव रैली के बाद, तो उसके नीचे मुझे जाता हुआ नहीं दिख रहा है। गवर्नमेंट का स्टॉक है, आने वाले दिनों में बहुत कुछ कर सकता है और इंडिया की सबसे बड़ी फंड मैनेजमेंट कंपनी, सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी भारत की और गवर्नमेंट सेक्टर कंपनी है, तो रिस्क बहुत कम है, ले सकते हैं आप। पिरामल इंटरप्राइजेस को मैंने सिर्फ इसलिए चूज किया है कि भाई ये ईशा अंबानी का स्टॉक एक तरीके से देखा जाए, जितना रिटर्न इसको देना चाहिए तो उतना अच्छा रिटर्न इसने भी कोविड के बाद दिया नहीं है, तो ये स्टॉक कुछ अच्छा कर सकता है इन दिनों में। देखिए मार्केट में जब हम एनालिसिस करते हैं तो दो चीजें देखी जाती है, बुल ट्रेंड में भी कुछ स्टॉक नहीं चल रहे हैं, यानी कुछ उनमें कमियां है, और यह हो सकता है कि जो स्टॉक बुल ट्रेंड में नहीं चल रहे हो सकता है जब सेकंड वेव आती है तो उसमें चलते हो। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है, इस पैटर्न का नाम आप मुझे कमेंट में करेंगे एंड ये अगर इसके ब्रेकआउट देता है 1080 के ऊपर तो इसमें आने वाले दिनों में धुआंधार ऊपर की तरफ बुलिश आने वाला है। अब हम बात करते हैं बंधन बैंक। बंधन बैंक ये इस पर मैं आपको बोलूंगा सिर्फ 5% से ज्यादा नहीं लगाना है। कई दिनों से स्टॉक गिर रहा है, स्टॉक वीक है, कोविड के बाद लोगों ने पेमेंट नहीं भरी की किस्तें नहीं भरी थी, तो उसका इम्पैक्ट इस पे पड़ा है। लेकिन अगर अब यहाँ पे बात करूँ तो ये स्टॉक सस्ता मिल रहा है, मेरे हिसाब से सस्ता मिल रहा है। वीकली में जहाँ से ये स्टॉक लिस्टेड हुआ था, जितना लो लगाया था कोविड का, उसके आसपास मिल रहा है। तो अगर आपका एसएल भी रखना है तो 177 से आप 150 का एसएल रख सकते हैं मैक्सिमम, उसके बाद निकल जाइएगा। तो ये स्टॉक जिस प्राइस पे उससे तो ऊपर आपको दे ही जाएगा। एक अच्छी बैंक है, बहुत सारे लोगों का फायदा करती है। अब मुझे ज्यादा पता नहीं, लेकिन हाँ बनिया या मारवाड़ी लोगों में बहुत फेमस है। आईडीएफसी बैंक की बात करें तो आईडीएफसी बैंक भी अभी अपने ट्वेंटी EMA के आसपास है, आधे रेट तक जा सकते हैं। छोटे स्टॉक की अगर मैं बात करूं तो छोटे स्टॉक के हिसाब से बहुत अच्छा स्टॉक है, जो लास्ट इसका ब्रेकआउट था उसी के आसपास काम कर रहा है, एक सौ चार सात के आसपास। तो कुछ आप इसमें भी कर सकते हैं। आईडीएफसी के बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पे अगला जो स्टॉक निकल के आ रहा है वो है हमारा एसबीआईएन। एसबीआईएन के बेहतरीन रिजल्ट आए हैं कल, और ये स्टॉक गवर्नमेंट फंडेड है, आपको पता है, सॉरी गवर्नमेंट फंडेड नहीं, गवर्नमेंट को फंडिंग यही देती है, राइट। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे ये आपके लिए राइट मंथली पे ब्रेकआउट है, इसको बोलते हैं PRD, positive reverse divergence. HDFC में बन रहा है, एसबीआई में बन रहा है, जो कि आने वाले दिनों में बैंक निफ्टी को लीड करेगा। तो यहाँ पे एक अच्छी चाल मुझे देखने को मिल रही है एसबीआई में आने वाले दिनों में। यहाँ पे बात करूँ तो वीकली ब्रेकआउट होने वाला है, ऊपर की तरफ जो लेवल है वो आपका रेजिस्टेंस का काम कर सकता है, वो है 850 के आसपास, और अभी ये जो चल रहा है यहीं पे चल रहा है, तो 900 920 के आसपास ये एक रेजिस्टेंस इसमें मिल सकता है। अब हम बात करते हैं डेली में, तो डेली में अगर मैं बात करूं यहाँ पे तो डेली में भी ये सपोर्ट ले रहा है, राइट। तो इसके नीचे आप एसएल रख सकते हैं अगर आप मार्केट को गिरते हुए देखते हैं तो, तो यहाँ पे राइट 820 और नीचे की तरफ यहाँ पे और ऊपर की तरफ एक अच्छी चाल मैंने आपको पहले ही बता दी है। अब हम बात करते हैं last and least ONGC. ONGC oil sector के नीचे अपने डिस्काउंट रेट पे ये स्टॉक मिल रहा है आपको। तो यहाँ पे आप इसमें, और सॉरी ओएनजीसी की बात कर लेते हैं। ओएनजीसी का मंथली चार्ट आपके सामने लेके आऊंगा एंड मंथली में अगर आप ये देखेंगे तो ट्वेंटी EMA से थोड़ा सा दूर है, एक सौ पंचानवे नब्बे के आसपास, और जहां से इसने ब्रेकआउट दिया था वहां से गवर्नमेंट की कंपनी है, बहुत अच्छी कंपनी है, राइट। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ एक अच्छी चाल देखने को मुझे इसमें मिलती है आने वाले समय में। तो ये आज के कुछ स्टॉक रहे, आने वाले दिनों में आईटी का करेंगे वही 1500 सब्सक्राइबर है और 30 हमें इसमें लाइक चाहिए। शेयर आप लोग करते नहीं, मुझे पता है, अगर शेयर कर रहे होते तो मेरे वीडियोस पे व्यूज भी आते एंड चैनल सब्सक्रिप्शन भी बढ़ता। तो आई होप आप लोग सपोर्ट करेंगे ताकि आने वाले दिनों में मैं आपको और अच्छी अच्छी आइडिया नॉलेज और मिल सके, ताकि इन्वेस्टमेंट करें ट्रेडिंग अगर आप ट्रेडिंग में लॉस में है तो। थैंक यू सो मच, जय हिंद, जय मां भारती। और सीखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरा लिंक दिया, व्हाट्सअप दिया है। एक बार मैं नंबर वापस बता देता हूँ आपको, आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो ऑब्वियसली आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं, nine five eight nine seven two sorry seven two six eight one eight. आप इस पर मुझे हाई कर सकते हैं nine five eight nine seven two six eight one eight. Thank you so much. जय हिंद, जय माँ भारती। मिलते हैं अगले वीडियो में निफ्टी बैंक निफ्टी का एनालिसिस लेकर। Thank you.